आज मैं आपके लिए ये जो लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ, इन्हें आप व्रत में खा सकते हैं, महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। Hello everyone, Nidhi kitchen and home में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं व्रत स्पेशल हमारे टेस्टी से लड्डू। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये सिंघाड़े का आटा लिया है, एक कप, ये ढाई सौ ग्राम के लगभग है। इसे हमें अच्छी तरह से भूनना है, तो हम इसे ड्राई ही भूनेंगे, घी वगैरह अभी हमें ऐड नहीं करना है। आप इस रेसिपी को राजगिरे के आटे के साथ भी बना सकते हैं। सिंघाड़े का आटा व्रत में खाया जाता है, तो उसी को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हुआ है, आप थोड़ा चाहें तो डार्क भी इसको कलर चेंज कर सकते हैं। अब हमारा जो आटा है वो अच्छी तरह से भून गया है सिंघाड़े का। इसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच घी। अब एक चम्मच घी डालकर हमें इसे अच्छी तरह से भूनना है। थोड़ा थोड़ा करके ही, इसमें एकदम से घी ना डाल दें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसे अच्छी तरह से भूनते जाएं। गैस का फ्लेम लो रखें, क्योंकि ये जो आटा होता है ना, ये कच्चा होता है, इसे कुक होना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये भुन गया है। अब आप चाहें तो यहाँ पर और भी घी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़े ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ, तो मैंने डाल दिया काजू, बादाम। तो काजू मैंने यहाँ पर सात से आठ लिए हैं, बादाम मैंने दस से बारह लिए हैं। ये मैंने यहाँ पर नारियल की गिरी ले ली है कद्दूकस करके। ये पॉपी सीड्स भी हमने डाल दिए हैं। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको यहाँ पर डालने हो ना, वो सारे डाल सकते हैं। इसमें ऑप्शनल आपके ऊपर है, जो भी आपको किशमिश, छुहारा काट के, या फिर आप इसमें चरौंजी दाना, जो भी चाहे वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। टोटली ऑप्शनल है ये। इसे और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी हो जाता है। आप मखाने भी भून के डाल सकते हैं। अब इलायची का पाउडर डाल देंगे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए। सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है। अच्छी तरह से भुनने के बाद हम यहाँ पर चीनी डाल देंगे, तो आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। अब गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है, क्योंकि अभी हमारी कढ़ाई गर्म है। हम इसे चाशनी के बिना बनाएंगे। इसी तरह से आप जो गुड़ का बूरा होता है ना, उससे भी इसे बना सकते हैं। अगर आप इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं, चीनी वगैरह ऐड नहीं करना चाहते हैं, तो आप उसका इस्तेमाल कर लें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब यहाँ पर मैंने एक चम्मच मलाई ली है, दूध का इस्तेमाल नहीं करना है। मलाई में अपने आप ही घी बन जाता है, तो हमने मलाई का इस्तेमाल किया है। एक चम्मच घी हमने और ऐड कर दिया है। अगर आपको लग रहा है कि अभी ये बंध नहीं रहे हैं, तो आप इसमें या तो एक चम्मच मलाई और डाल दें, या फिर आप इसमें एक चम्मच घी और डाल दें। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। और ये जो लड्डू है ना, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होंगे, बिल्कुल भी आपको ऐसा ना लगे कि हमने इसमें मलाई डाल दी है तो ये स्टोर करने में ख़राब हो जाएंगे। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि मलाई जो होती है ना, वो एक प्रकार से मक्खन का काम ही करती है। तो अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा हमारा ये लड्डू की फॉर्म में बनने के लिए तैयार है।
हाथों में हल्का सा घी लगा लें। अगर आपको लग रहा है कि ये डो थोड़ा सा गीला टाइप का लग रहा है तो आप इसे फ्रिज में रख दें तो ये टाइट हो जाएगा, या फिर आप इसमें थोड़ा बहुत नारियल का बुरादा डाल दें, या फिर आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो हमारा ये लड्डू बनकर तैयार हो गया है। थोड़े से हम इसमें ऊपर से और ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे इस तरह से। तो लीजिए, व्रत के बहुत ही टेस्टी हमारे सिंघाड़े के आटे से बनकर तैयार हुए लड्डू, जिन्हें आप खाने में बिल्कुल भी संकोच नहीं करेंगे, महीनों तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो आप इन्हें बनाइए, खाइए, फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही ऑल पर क्लिक कर लें जिससे नोटिफिकेशन आपको मेरे मिल सके। Thank you, thanks for watching.